एज ए प्राइवेट DETECTIVE मैं इस पूरे केस को देखता हूं तो इसमें कोई दो राय नहीं कि सुशांत की मौत के बाद जब वहां पे पुलिस पहुंचती है तो अनप्रोफेशनलिज्म के तहत ही ये काम होता है, बिल्कुल गैर पेशेवर के तरीके से। क्योंकि आप जैसे ही वहाँ पहुँचते हैं, आपको जो वहाँ पे लोग मौजूद होते हैं, चाहे उनके सर्वेंट्स हों, चाहे उनके कहते हैं दोस्त वगैरह हों, वो ये कहते हैं कि शायद सुशांत ने सुसाइड कर लिया। पुलिस इस बात को मान भी लेती है, ये ना समझते हुए कि उस कमरे में कोई कुर्सी नहीं है, कोई टेबल नहीं है और मौत हुई है लटकने से। मौत लटकने से हुई है, टेबल कुर्सी नहीं है, और आप इसको दूसरे एंगल से नहीं देखते, दूसरा पहलू नहीं देखते सिक्के का, हमें बड़ी हैरानगी होती है। और ऐसे टाइम में आप लॉकडाउन के टाइम आप चाबी वाले को ढूंढ रहे हैं, चाबी वाले को बुला रहे हैं, ये सब अनप्रोफेशनलिज्म लग रहा था हमें पुलिस का, और उसकी वजह से ही आज सीबीआई के पास ये केस है। मैं आपको ग्राफिक के द्वारा ही समझाने की कोशिश करता हूं कि सुशांत के कमरे के अंदर जो बेडरूम था उनका, उसके अंदर क्या रहा होगा, कैसे कहते हैं सुशांत ने अगर सुसाइड किया होगा तो कैसे किया होगा, क्या ये सुसाइड हो सकता है या फिर ये हत्या है। मैं आपको कोशिश करता हूं एक डमी बेडरूम से, ये सुशांत का डमी बेडरूम है। इस डमी बेडरूम के अंदर टेबल नहीं है, कुर्सी नहीं है, सिर्फ यहां पर एक बेड है और एक फैन है जो कि बेड से थोड़ा सा साइड में है। अगर आप समझने की कोशिश करें तो हर जो भी कहते हैं कमरे बनाए जाते हैं, उन कमरों का जो आपका फ्लोर होता है और जो रूफ होता है उसका जो साइज होता है वो 10 फीट के आसपास ही होता है, ये नॉर्मली है। अब उस कमरे के अंदर आप देखते हैं तो 2 फीट का एक बेड है जो सुशांत का बेड है, जिसे हम डमी बेडरूम बोल रहे हैं, और उसके अंदर एक फैन लटका हुआ है जिस फैन की हाइट 2 फीट 1 इंच है और वो इस बेड से थोड़ा सा साइड में है। सुशांत की अपनी हाइट 5 फीट 10 इंच है। अगर आप समझने की कोशिश करें, ये जो बेड है, बेड का जो फ्रेम होता है, जो वुडन फ्रेम हो सकता है या कहते हैं आयरन फ्रेम हो सकता है, इस फ्रेम से अगर हम फैन की हाइट को देखें तो 5 फीट 11 इंच के आसपास बनती है। फैन थोड़ा सा बेड से साइड में है, ना कि सेंटर में है। इसकी वजह से जो ये स्लोप बन गया, स्लोप बनने की वजह से जो ये हाइट है 6 फीट 2 इंच हो गई फैन की बेड से। अब समझने की बात यह है कि सुशांत की अपनी हाइट 5 फीट 10 इंच है। अगर वो हाथ रेज करते हैं बेड के फ्रेम के ऊपर खड़े होके पंखे के ऊपर नॉट बांधने के लिए, तो उस कंडीशन में उनकी अपनी हाइट और 8 इंच जो उन्होंने अपने हाथ को रेज किया, अगर इन दोनों को हम समझें तो ये हाइट कोई 6 फीट 4 इंच के आसपास बनती है, जबकि जो स्लोप था वो 6 फीट 2 इंच बना था। तो 6 फीट 4 इंच बनने की वजह से जो मार्जिन मिला वो सिर्फ और सिर्फ 2 इंच मार्जिन मिला। अब बात समझने की है कि 2 इंच के मार्जिन में क्या कोई आदमी पंखे के ऊपर नॉट बांध सकता है, वो भी स्लोप कहते हैं वे में? यस, सुशांत बहुत फिट थे, कोई दो राय नहीं है। हमने जितनी उनकी वीडियोस देखी है उस वीडियो के अकॉर्डिंग वो आम आदमी से काफी ज्यादा फिट थे। ऐसी फिटनेस के बावजूद क्या वो नॉट बांध सकते हैं? हमें ऐसा लगता है कि नॉट तो बांधी जा सकती है, संभावना है सुसाइड की।
लेकिन इसके बाद कई क्वेश्चन, कई सवाल ऐसे खड़े होते हैं जिनके जवाब मिलने बहुत जरूरी हैं। जैसे कि आप जब दरवाजा खोलते हैं उसके अंदर क्या आपने फिंगरप्रिंट लिए, यानी कि पुलिस ने फिंगरप्रिंट लिए? अगर फिंगरप्रिंट नहीं लिए तो क्यों नहीं लिए? क्यों उनकी स्टेटमेंट पे आपने ये मान लिया कि ये सुसाइड है, ये हत्या हो ही नहीं सकती? सिक्के का दूसरा पहलू ही नहीं देखा आपने। जबकि जब भी कोई इन्वेस्टिगेशन एजेंसी काम करती है तो वो खाली आपके स्टेटमेंट के ऊपर काम नहीं कर रही है, स्टेटमेंट के साथ उस सर्कमस्टेंसेस को समझने की कोशिश कर रही है कि एक सेलिब्रिटी की मौत हुई है, उस मौत में हैंग हुआ है, लटकने के बाद मौत हुई है, कमरे में टेबल नहीं है, कुर्सी नहीं है, और ऐसे टाइम में लॉकडाउन के टाइम चाबी वाले को ढूंढा गया है। आपको हैरानगी होगी कि मैं इन्वेस्टिगेशन में उस एरिया में गया था, उस एरिया के अगर आप सर्कमस्टेंसेस में देखेंगे तो I think कि 2 से 3 किलोमीटर के रेडियस के अंदर कोई मार्केट नहीं है, चाबी वाले ज़्यादातर फुटपाथ पे बैठते हैं, कोई शॉपकीपर, शॉप दुकानें नहीं होती उनकी। ऐसे टाइम में आपने चाबी वाले को ढूंढा और ढूंढ भी लिया, ढूंढा और ढूंढ भी लिया, और अंदर जाके उस बॉडी को कभी किसी ने लटकते हुए भी नहीं देखा। जी फोन पे बुलाया तो क्या किसी को यह पता था कि चाबी वाले को बुलाना पड़ेगा? चाबी वाले का फोन नंबर किसी के पास क्यों होगा?